नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। Welcome back to my YouTube channel Arup Kumar Giri. तो देखिए दोस्तों, जितने भी RRB NTPC CBT one के यहाँ पर कैंडिडेट्स हैं जो लोग काफ़ी दिनों से अपने यहाँ पर रिजल्ट का वेट कर रहे हो और काफ़ी आप लोगों के कमेंट्स आ रहे थे सर कि एनटीपीसी के रिजल्ट में सीबीटी वन का कट ऑफ क्या हो सकता है, कैटेगरी वाइज कट ऑफ क्या जा सकता है, ऑल ओवर हमारे मार्क्स इतने आ रहे हैं, अगर हम लोग इतने मार्क्स ला रहे हैं तो सेफ है या अनसेफ है, इन सभी चीज़ों को लेकर काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे। बहुत सारे कैंडिडेट्स कह रहे थे कि sir category wise cut off क्या हो सकता है, E W S general, S C S T, O B C, ये सब की क्या कट ऑफ रह सकती है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग कंप्लीटली इस बारे में बात करने वाले हैं, इसलिए वीडियो कहीं भी स्किप मत कीजिएगा और कंप्लीट देखिएगा। और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया फटाफट जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं यहाँ पर। तो देखिए दोस्तों, जैसा कि आप लोग को पता है कि कल यहाँ पर आरआरबी बोर्ड की तरफ से यहाँ पर RRB NTPC CBT one के रिजल्ट और RRB NTPC CBT two के एग्जाम डेट के रिगार्डिंग यहाँ का ऑफिशियल नोटिस जारी किया गया था, जिसमें साफ साफ उन्होंने लिख दिया है कि आपका फिफ्टींथ जनवरी 2022 को जो है आपका यहाँ पर RRB NTPC CBT one का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा रेलवे की तरफ से। और इसके अलावा जो आपका सीबीटी टू का एग्जाम है वो आपका यहाँ पर चौदह फरवरी से लेकर अठारह फरवरी के बीच में कंडक्ट करवा दिया जाएगा आरआरबी बोर्ड की तरफ से। तो ये बहुत बड़ी अपडेट आप सभी कैंडिडेट्स के लिए आई थी। तो जाहिर सी बात है अब आप लोग के हाथ में ज़्यादा टाइम बचा नहीं है, आप लोग काउंट कर सकते हो। आज आपका छः दिसंबर 2021 हो गया, यानी कि दिसंबर आप लोग समझ लो कि लगभग में आपके पूरे हैं यहाँ पर। इसके अलावा आपके हाथ में जनवरी का महीना रहेगा, फरवरी में खैर आप लोग नहीं समझो कि वो आपके पास टाइम रहेगा, क्योंकि उस समय आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करने की कोशिश करोगे। तो आपके हाथ में लगभग में दो महीने अब आपके हाथ में रह चुके हैं, तो अब ज़्यादा से ज़्यादा आपके पास टाइम नहीं है, आप लोग सीबीटी टू की अच्छे से तैयारी कर सकते हो। लेकिन जब तक रिजल्ट नहीं आता है तो काफ़ी कैंडिडेट्स में यह कन्फ्यूज़न रहता है कि हम लोग सीबीटी टू की तैयारी करें या नहीं करें, क्या करना सही रहेगा या नहीं रहेगा। तो देखिए मेरे तरफ से एक ही बात मैं आप लोगों को बोलूँगा कि मैं उन कैंडिडेट्स को ज़्यादा टारगेट करने की कोशिश करूँगा जिन्होंने यहाँ पर ग्रुप डी का फॉर्म फिलअप किया है, राइट। क्योंकि देखिए दोस्तों, साफ साफ आरआरबी के शेड्यूल से आप लोगों को पता चल रहा है कि ग्रुप डी का एग्जाम जो है वो अब आपके यहाँ पर मार्च से पहले तो बिल्कुल भी नहीं होने वाला है, क्योंकि सबसे पहले सीबीटी टू का एग्जाम होगा और उसके बाद ही आपका ग्रुप डी का एग्जाम स्टार्ट होगा। तो खास करके मैं उन सभी one point two six crore, one point one five crore जितने भी कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने यहाँ पर ग्रुप डी का फॉर्म फिलअप किया था, उनको खास करके यहाँ पर बोलना चाहता हूँ कि आप लोग तो ज़रूर से ज़रूर यहाँ पर सीबीटी टू की तैयारी करें, अगर आपका रिजल्ट हो या ना हो। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपका रिजल्ट ज़रूर हो, बट फिर भी मैं आपको एक कंडीशन देता हूँ कि बाई चांस अगर आपका रिजल्ट नहीं होता है तो वो जो आप मेहनत करने वाले हो सीबीटी वन के लिए, वो उसकी सारी बेनिफिट्स जो है आपको यहाँ पर ग्रुप डी में डायरेक्ट मिलने वाली है। क्योंकि एनटीपीसी के सिलेबस अगर आप लोग प्रिपरेशन करोगे तो ग्रुप डी तो फिर कुछ बोलना ही नहीं है, स्पेशली एक अलग से आपको सिर्फ साइंस थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है, बट पूरा का पूरा कंप्लीट सिलेबस आपका एनटीपीसी का वो ग्रुप डी में आपको मिल जाएगा। तो ग्रुप डी वालों लोग के लिए तो मैं यही बोलना चाहूँगा। और बाकी बचे जितने भी एनटीपीसी सीबीटी टू वाले कैंडिडेट्स है, ठीक है। मैं आप लोग को यही बोलूँगा कि आप लोग प्लीज़ तैयारी कीजिए। देखिए कोई भरोसा नहीं है, यहाँ पर रिजल्ट हो गया तो आप लोग को फिर उस समय पछताना पड़ेगा कि काश अगर हम लोग उस समय प्रिपरेशन स्टार्ट कर चुके होते तो आज हम लोग को इतना सोचना नहीं पड़ता प्रिपरेशन के बारे में, ठीक है। तो ये मेरी कुछ इंपॉर्टेंट बात था तो जो मैं आप लोगों को बताना चाहता था। अब बात कर लेते हैं कि काफ़ी कैंडिडेट्स का ये कमेंट आ रहा था कि sir category wise cut off all over क्या जा सकता है। ऐसे तो आप लोग को पता है कि जो भी कट ऑफ होगी वो जोन वाइज रहेगी और बहुत सारे टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं जिसके ऊपर आपके कट ऑफ यहाँ पर डिपेंड करेंगे, ठीक है। और उसके लिए मैंने अलग से आप लोग को वीडियो बना भी दिया था, आप लोग जाकर चैनल पर देख सकते हो, बट ऑल ओवर एक मैंने कंप्लीट वीडियो नहीं दिया था जो आज मैं आप लोग को बताने वाला हूँ। तो चलिए मैं फटाफट से आप लोग बता देता हूँ कि ऑल ओवर आप लोग के लिए एक सेफ स्कोर क्या रह सकता है ताकि आप लोग विथ कॉन्फिडेंस आप लोग यहाँ पर सीबीटी टू की तैयारी कर पाओगे। तो देखिए दोस्तों, मैंने आप सभी एनटीपीसी सीबीटी वन के कैंडिडेट्स के लिए एक छोटा सा इंपॉर्टेंट चार्ट यहाँ पर प्रिपेयर कर लिया है ताकि एक थोड़ी सी ऑल ओवर आपको मैं यहाँ पर जानकारी दे देता हूँ एनटीपीसी के बारे में। जैसा कि आप लोग को पता है एनटीपीसी में टोटल जो एप्लीकेशन फॉर्म आए थे, ठीक है, जैसा कि आप लोगों को पता है, बट फिर भी मैं आप लोगों को एक सिनेरियो देना चाहता हूं कि टोटल एप्लीकेशन फॉर्म जो जितने भी फिलअप किए गए थे एनटीपीसी के लिए वो आपके 1.26 करोड़ आपके टोटल एप्लीकेशन यहाँ पर सबमिट किए गए थे। अब जो अटेंडेंस जैसा कि पता चला है दोस्तों, काफ़ी न्यूज़पेपर्स में भी अटेंडेंस जारी किया गया था कि 45 टू 50% के अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पर अटेंडेंस रहा है मिनिमम हर एक जोन में लगभग लगभग, लेकिन मैंने एक अप्रोक्सीमेट वैल्यू यहाँ पर मान लिया कि लगभग मैं चलो पचपन परसेंट, ना ही फोर्टी फाइव ना ही फिफ्टी, चलो मैं पाँच परसेंट और ज़्यादा ले लेता हूँ, यानी कि पचपन परसेंट लगभग मैं आपके यहाँ पर सीबीटी वन में अटेंडेंस थे कैंडिडेट्स के, मतलब इतने कैंडिडेट्स यहाँ पर आए थे एग्जाम देने के लिए। अब बात कर लेता हूँ दोस्तों कि अगर मान लो पचपन परसेंट है तो वन पॉइंट टू सिक्स करोड़ में पचपन परसेंट लगभग में पैंसठ लाख से अधिक कैंडिडेट्स आप लोग मान सकते हो अप्रॉक्सीमेटली आपके यहाँ पर कैंडिडेट्स आए थे एग्जाम देने के लिए। अब बात कर लेते हैं टोटल आपकी वैकेंसीज कितनी है। तो देखिए शुरू में जो टोटल आपकी वैकेंसी थी वो शायद पैंतीस हज़ार दो सौ अठारह के आसपास में थी, फिर कुछ वैकेंसीज जो यहाँ पर कोलकाता जोन में इंक्रीज की गई थी सत्तर या बहत्तर के आसपास में, आप लोग चेक कर लेना, ठीक है, एक डिपार्टमेंट में, तो जिसके कारण आपकी टोटल वैकेंसी जो टोटल हो गई थी वो आपकी पैंतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर के आसपास में आपकी वैकेंसी यहाँ पर हो गई थी, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर दोस्तों कि एग्जाम जो है कब से कब तक आपका सीबीटी वन चला था, तो वो आप लोगों को पता है अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार बीस से लेकर इकतीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस तक जो है आपका यहाँ पर सीबीटी वन का एग्जाम कंटिन्यू हुआ था रेलवे की तरफ से, ठीक है। अब देखिए अकॉर्डिंग टू रेलवे जो है आप लोग यहाँ पर देख सकते हो आपका जो एक्सपेक्टेड सीबीटी वन का रिजल्ट है और रिजल्ट डेट जो बोल सकते हो वो आपका पंद्रह जनवरी यहाँ पर रेलवे ने मेंशन करके रखा है कि पंद्रह जनवरी तक चलो भाई हम लोग यहाँ पर सीबीटी वन का रिजल्ट निकाल देंगे। और रेलवे ने क्या कहा है कि हम लोग कितने गुने कैंडिडेट्स को यहाँ पर निकालने वाले हैं, तो ट्वेंटी टाइम्स इस बार रेलवे कैंडिडेट्स को RRB NTPC सीबीटी वन से सीबीटी टू के लिए यहाँ पर रिलीज करने वाली है, ठीक है। आप लोग को फर्क पता होगा क्योंकि पिछले बार जब हुआ था सीबीटी वन का एग्जाम एनटीपीसी का दो हज़ार पंद्रह सोलह के लगभग में, तो उस समय पंद्रह गुना गुना कैंडिडेट्स को रेलवे ने वहां पर बुलाया था सीबीटी टू के लिए, बट इस बार जो है उन्होंने पांच गुना और कैंडिडेट्स को यहाँ पर मौका दिया है कि चलिए आप लोग आइए और अपना यहाँ पर हुनर दिखाइए सीबीटी टू के लिए, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि अगर पांच गुना एक्स्ट्रा जब बढ़ाया गया यानी कि ट्वेंटी टाइम्स में लगभग में कितने कैंडिडेट्स यहाँ पर पास करेंगे, तो सात लाख साढ़े सात लाख के आसपास में अप्रॉक्सीमेटली आप लोग पकड़ के चलो कि इतने कैंडिडेट्स आपके सीबीटी टू एग्जाम देने वाले हैं, ठीक है। पिछले बार ये कैंडिडेट्स की संख्या आपके लगभग में तीन या साढ़े तीन लाख थी, लेकिन इस बार सा, सात या साढ़े सात लाख के आसपास में आपके कैंडिडेट्स रहने वाले हैं जो सीबीटी टू के लिए यहाँ पर अपीयर होने वाले हैं। तो काफ़ी भारी मात्रा में यहाँ पर कैंडिडेट्स को मौका मिलने वाला है सीबीटी टू के लिए। तो जाहिर सी बात है आपकी जो यहाँ पर रिजल्ट है वो थोड़ी सी कम नंबर में आपके यहाँ पर हो सकती है, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग देख लेते हैं कि ऑल ओवर SAFE SCORE क्या रह सकता है। तो देखिए दोस्तों, अब हम लोग एक एक करके यहाँ पर जान लेंगे कि कैटेगरी वाइज यहाँ पर ऑल ओवर सीबीटी वन का रिजल्ट क्या हो सकता है और क्या SAFE SCORE आप सभी कैंडिडेट्स के लिए रह सकता है, ठीक है। तो जितने भी जनरल वाले कैंडिडेट्स हैं, ठीक है, देखिए मैं ऑल ओवर कोई जोन ऐसा हो सकता है जो सबसे टफ जोन रहा है, जैसे कि आप बोल सकते हो नॉर्थ इंडिया के जितने भी जोन है वो मैक्सिमम टफ रहते ही है, ठीक है। और इधर आप लोग पकड़ लोगे तो इधर कोलकाता जोन आपका थोड़ा सा एक टफ जोन में चला आता है, ठीक है। तो अगर ऑल ओवर में बात कर लूँ इस बार के सारे सिनेरियो को मद्देनजर रखते हुए कि अगर आपके मार्क्स फिफ्टी फाइव प्लस आ रहे हैं तो मैं आपको बोलूंगा कि आप बिंदास सीबीटी टू की तैयारी करो, ठीक है। आपका यहाँ पर आराम से रिजल्ट लगभग लगभग मैं बोल सकता हूँ मोर देन 90% श्योरिटी है कि आपका रिजल्ट यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। तो जिनके भी मार्क्स यहाँ पर 55 प्लस जनरल कैटेगरी वाले कैंडिडेट्स के आ रहे हैं, आप लोग यहाँ पर सीबीटी टू की तैयारी करो, ठीक है। बाकी आप नॉर्मलाइजेशन के ऊपर छोड़ दो कि रेलवे किस तरह से नॉर्मलाइजेशन इस बार देने वाला है। पिछले बार रेलवे रेलवे ने दिल खोल कर नॉर्मलाइजेशन दिया था तो कट ऑफ भी वैसा ही गया था। आप लोग के कई कहना होगा सर पिछले बार तो कट ऑफ 80 चला गया था, 75 चला गया था, तो आप कैसे 55 बोल सकते हो? तो भाई 80 और 75 तब गया था जब रेलवे ने नॉर्मलाइजेशन भी उसी हिसाब से दिया था, ठीक है। तब रेलवे कैंडिडेट्स को अपने दामाद के हिसाब से नॉर्मलाइजेशन दिए थे, ठीक है, 40 नंबर, 30 नंबर, 35 नंबर। बस इस बार रेलवे जो है इतना नॉर्मलाइजेशन नहीं देगा, और अगर इस बार भी देगा तो कट ऑफ भी उतना ही जाएगा, तो फिर घबराने वाली क्या बात है, आपको भी नॉर्मलाइजेशन उतना ही मिलेगा, ठीक है। तो नॉर्मलाइजेशन जितना मिलेगा कट ऑफ उतना ही बढ़ता चला जाएगा, ठीक है। तो इस बार अगर रेलवे कम करती है तो जाहिर सी बात है अगर आपके मार्क्स पचपन प्लस आ रहे हैं तो आप लोग अपने आप को सेफ समझ सकते हो। बात करते हैं ईडब्ल्यूएस वालों के लिए, तो जिनके मार्क्स पचास प्लस आ रहे हैं आप लोग अपने आप को सेफ समझो, आराम से सीबीटी टू की तैयारी कर सकते हो। ओबीसी वाले जितने भी कैंडिडेट्स हैं बावन से तिरपन मार्क्स जितने भी आ रहे हैं आप लोग सीबीटी टू की तैयारी करो, आपके लिए आराम से सीबीटी वन क्लियर होने वाली है। एससी कैटेगरी जिनके भी मार्क्स दो सौ तैंतालीस प्लस आ रहे हैं आप लोग सीबीटी टू की तैयारी कर सकते हो, ठीक है। और ST category last but not the least जिनके मार्क्स अड़तीस प्लस आ रहे हैं, थर्टी एट प्लस के लगभग में आ रहे हैं, आप लोग आराम से सीबीटी टू की तैयारी कर सकते हो। और ये जो मार्क्स है प्लस माइनस टू आप लोग कर लेना, ठीक है। बट लेकिन मेरा ऐसा मानना है, अनुमान है कि जितने भी मैंने सिनेरियो को देखा है मुझे लगता है कि इतने ही आपके SAFE SCORE रहने वाले हैं, दो ज़्यादा जोड़ लेना और दो कम भी कर सकते हो, ठीक है। तो उम्मीद है ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। तो अब जितने भी कैंडिडेट्स हैं, जितने काफ़ी कमेंट्स आ रहे हैं, तो हो सकता है आपको एक उम्मीद दिखी होगी, तो आप लोग अब आराम से सीबीटी टू की तैयारी करो, ठीक है। और उतना सोचना नहीं है, खास करके ग्रुप डी वाले लोग तो बिल्कुल भी ना सोचे, आप लोग बिंदास सीबीटी टू की तैयारी यहाँ पर कर सकते हो। तो उम्मीद है ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। इसके रिगार्डिंग कोई भी आपके मन में डाउट रहेगी या कितने मार्क्स आ रहे हैं उसमें अगर आपको कोई भी क्लैरिटी चाहिए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं आप लोग रिप्लाई जरूर करूंगा। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। और इसके रिगार्डिंग और भी कोई वीडियोज़ आपको चाहिए होगी तो आप लोग कमेंट में ज़रूर लिखना, ठीक है। और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब जरूर कर देना दोस्तों प्लीज़। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।